StudyIQ Bank and S S C, शुरुआत से सफलता तक।
Hello students, welcome to StudyIQ Bank and S S C channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Karan Sardana and I am your quant expert. Students, R S Aggarwal जो बुक है quant की एक बहुत फेमस बुक है। सो इसकी मैंने आपको बहुत सारे चैप्टर्स की वीडियो सॉल्यूशंस देना स्टार्ट किया है। उस बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत लेंदी दिए होते हैं और हर कोई उस बुक को करता है, तो इसलिए मैंने आपको कुछ स्मार्ट शॉर्टकट ट्रिक्स के साथ वो वीडियोस कराने शुरू किए हैं। सो, हमारे चैनल पे, बैंक SSC चैनल पे अगर आप प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट दिखेगी। मैंने एक स्पीड मैथ्स की भी प्लेलिस्ट स्टार्ट की है जिसमें मैं रोज़ दस बजे लाइव आता हूँ, तो ये भी आपको देखना है। एंड rs aggarwal की जो ये प्लेलिस्ट है इसमें आप जाइएगा तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस या बहुत सारे यहाँ पे जो है वीडियोस दिख जाएंगे अगर आप इसके नीचे जाएंगे, राइट स्टूडेंट्स। तो इसको आप देख सकते हैं, बहुत सारी वीडियोस इसके इसकी प्लेलिस्ट के अंदर आपको दिख जाएंगे, तो इसे आप प्लीज़ ज़रूर देख लीजिएगा, राइट स्टूडेंट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे time and work chapter पे। आज जो हम करने वाले हैं वो है हमारा time and work chapter, right. R S Aggarwal का time and work एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं। पहले जो मैंने आपको कराया था इसमें एवरेज एक टॉपिक करवाया है और साथ के साथ H C F L C M कराया है, उसे जरूर देख लीजिएगा ताकि आपके डाउट्स सारे क्लियर हो जाए। Now time and work एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें से हमेशा हर एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। सो, स्टार्ट करने से पहले एक कोट लेते हैं, don't wait till tomorrow, do it now. So कल पे कभी भी चीज़ों को मत छोड़िए, जब आपने सोच लिया है कि मुझे ये करना है तो उसे आज ही करके ख़त्म करिए। तो स्टूडेंट्स ये हर चीज़ में आपके लिए एप्लीकेबल है कि हमें आने वाले कल का मैं बाद में कर लूँगा, बाद में कर लूँगा, बाद में कर लूँगा, वो बाद में कल कभी नहीं आता है। जो करना है वो अभी करिए, अभी समय है आपके पास और ये समय आपको लाइफ में बार बार नहीं मिलेगा, तो do it now, right. और गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है, किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो अभी करिए, अभी आपके पास सही समय है। चलिए तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम सबसे पहले बेसिक समझते हैं। मैं आपको rs aggarwal के क्वेश्चन सिखाऊंगा और मैं आपको टाइप वाइज पढ़ाता हूँ, राइट। तो सबसे पहले एक छोटा सा बेसिक समझते हैं। अगर ए किसी काम को एक्स डेज में करता है, मान लेते हैं ए एक काम को एक्स डेज में करता है, तो उसका वन डे वर्क कितना हो जाएगा? उसका वन डे वर्क कितना हो जाएगा? वन अपॉन एक्स। ये हम बचपन में करते थे, शायद आपको याद आ रहा हो। जैसे ए किसी काम को टेन डेज में करता है मान लीजिए, तो उसका वन डे वर्क हो जाएगा वन बाय टेन। अगर वो ट्वेंटी डेज में काम करता है तो उसका वन डे वर्क हो जाएगा वन बाय ट्वेंटी। ऐसा इसलिए क्योंकि हम वहां पे लेट किया करते थे, तो मान लेते थे कि उसका जो टोटल वर्क है वो है वन, मतलब हंड्रेड परसेंट।
राइट। पूरा काम एक है, और अगर वो दस दिन में कर रहा है पूरा काम एक, तो वन डे में कितना करेगा, वन अपॉन टेन, इनवर्स कर देते थे। अगर वो ट्वेंटी डेज में वन कर रहा है पूरा काम, तो एक दिन में कितना करेगा, वन अपॉन ट्वेंटी। ऐसा हम करते थे और इसका यूज करके हम बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किया करते थे। इससे हम करते थे कि एक दिन का काम निकालते थे और उसी से हम आगे सॉल्व किया करते थे। तो जैसे हम पहला टाइप देखते हैं। पहला टाइप क्या है कि जब हमें टाइम दिया होगा इंडिविजुअली लोगों का अलग अलग कि वो कितने दिनों में काम कर सकते हैं। मान लो दो लोग हैं, तो ए अकेला काम करे तो कितने दिन में कर सकता है, ये आपको दिया हो, और दूसरा बंदा है बी, बी व्यक्ति उस काम को कितने दिन में कर सकता है, आपको ये भी दिया हो। अगर आपको ये दोनों चीज दे रखी है और वो आपसे मांग ले कि ये दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, तो ये दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, जब ऐसे क्वेश्चंस आए तो क्या करते हैं। पहले मैं आपको बताऊंगा वो तरीका जो बुक में दिया हुआ है, वो तरीका जो हम बचपन में क्लासेस में पढ़ा करते थे, इसको अप टू टेंथ लेवल में time and work आता था तो उसमें हम ये पढ़ते थे, कैसे करते थे वो तरीका बताऊंगा। फिर मैं बताऊंगा कि अब हमें क्या अप्रोच अपनानी है जिससे हम इसे शॉर्ट तरीके से कर पाएं, और उस शॉर्ट तरीके से हमारे लगभग अस्सी परसेंट क्वेश्चन उससे सॉल्व हो जाएंगे। चलिए, हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। एक पर्सन है आयशा, वो एक काम को करती है सिक्सटीन डेज में। एक दूसरी पर्सन है अमिता, वो इस काम को करती है एट डेज। आपसे पूछा है कि ये दोनों मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे, ये दोनों मिलके उस काम को कितने दिन में करेंगे। सो, आयशा करती है एट डेज में और अमिता करती है सिक्सटीन डेज, राइट। सॉरी, मैंने उल्टा लिख दिया, इसका सिक्सटीन है और उसका एट है। ये सिक्सटीन डेज में करती है और ये एट डेज में करती है। क्या पूछा है, अगर वो दोनों मिलके काम करें तो कितने दिन में काम होगा, ये मेरा क्वेश्चन है। आइए मैं आपको बताता हूँ पहले हमारी कन्वेंशनल अप्रोच क्या होती है। बच्चों, जब हम पहले छोटी क्लास में पेपर देते थे ना, तो हमारी अप्रोच सब्जेक्टिव होती थी। एक एक स्टेप बड़े आराम से अच्छी लिखाई से लिखना होता था, क्योंकि हमें मास्टर जी नंबर देते थे एक एक स्टेप के, और अगर हमने एक स्टेप भी बीच में खा लिया तो हमारे नंबर कट जाते थे। हर स्टेप का एक नंबर होता था। बीच में हम लिखते थे लास्ट में हेंस प्रूव्ड, है ना, हर चीज़ करते थे, left hand side is equal to right hand side, बहुत सारी थ्योरम्स, बहुत कुछ हमने प्रूव करके दिखाया अपने बचपन में, हेंस प्रूव्ड हेंस प्रूव्ड, ऐसा बहुत होता था, है ना। कंस्ट्रक्शन भी होती थी, हम रचनाएं करते थे, हमारे पास डी और प्रकार वो सब होता था। तो वो तरीके होते थे लंबे। लेकिन जो हमारे अब पेपर है ना, वो पेपर जो एग्जाम्स आप दे रहे हो वो वो ऑब्जेक्टिव हैं। वहाँ पे आपको चार पांच ऑप्शन मिलेंगे और वहाँ पे वही इंसान पेपर क्लियर कर सकता है जो शॉर्ट ट्रिक्स जानता है, जो फास्ट ट्रिक्स जानता है, वही सक्सेस ले सकता है। तो आपको यहाँ पे फास्ट ट्रिक सीखनी पड़ेगी, तभी आप पेपर क्रैक कर सकते हो, वो वाले मेथड काम नहीं आएंगे। चलिए यहाँ पे हम मैं, मैं आपको बताता हूँ पुराने वाला तरीका क्या था। हम आयशा का वन डे वर्क निकालते थे, पहले लेट कर लेते थे कि पूरा वर्क जो है वो वन है, तो आयशा का वन डे वर्क हो गया वन बाई सिक्सटीन, और ये आठ दिन में पूरा काम कर रही है तो इसका वन डे वर्क अमिता का कितना हो गया वन बाई एट। अब दोनों का वन डे वर्क कितना हुआ, हम दोनों को निकाल लेते थे ऐड करके एल सी एम, इन दोनों का एल सी एम सिक्सटीन आ गया, ये वन पे कटा और ये टू पे कटा, तो मेरा आंसर क्या आया ऐड करके थ्री बाई सिक्सटीन। ये क्या मिला, ये ए और बी, ये दोनों लोग जो हैं, ये ए और बी मान लेता हूं, इनका वन डे वर्क कि ये दोनों मिलके इतना काम करेंगे। अच्छा, मुझसे क्या पूछा है, इतना काम ये एक दिन में करेंगे, ये पता चल गया इतने यूनिट, पूरा काम मान लेते हैं वन यूनिट। मुझसे पूछा है कि ये दोनों मिलके पूरा काम कितने दिन में करेंगे, तो ये अभी एक दिन का काम आया है। अगर एक दिन का काम आपको पता हो और आपको ये निकालना है कि वो पूरा काम कितने दिन में करता है, तो इन्वर्स करना होता है ना, इन्वर्स करना होता है ना। क्या बताया था कि अगर ए एक्स डेज में काम करता है तो उसका एक दिन का काम वन बाई एक्स है, और वन एक दिन का काम पता हो तो पूरा काम कितने दिन में करेगा, उल्टा एक्स डेज। तो इन्वर्स करना था, अगर मैं देखूं तो यहाँ पे उल्टा करना है, यानी कि ये जो आंसर है ये उनका पर डे का काम है, एक दिन का काम है। आपको ये बताना है कि वो दोनों मिलके इस काम को कितने दिन में कर लेंगे, कितने डेज में वो इस काम को खत्म कर लेंगे, तो आपको इसका इन्वर्स करना है। सो your answer is कि आयशा एंड अमिता ये दोनों मिलके उस काम को कितने दिन में कर लेंगे, इसका इन्वर्स कर देंगे, because ये पर डे का वर्क है, कितने डेज में काम होगा इसका इन्वर्स कर देंगे। तो जब आप इसका इन्वर्स करोगे आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटीन बाय थ्री डेज। अभी मैं आपको लंबा मेथड बता रहा हूँ, अभी स्मार्ट अप्रोच बताऊंगा और एक नहीं दो दो बताऊंगा, right. Okay, so sixteen upon three आया मेरा आंसर। इसको हम थ्री से डिवाइड करते हैं, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, एक बच गया वो ऊपर चला जाएगा और थ्री से डिवाइड कर रहे हैं तो ये मेरा आंसर आ गया five one by three. I hope आपको समझ में आया। ये था हमारा पुराना लंबा मेथड। चलिए अब सीखते हैं स्मार्ट ट्रिक। I hope ये समझ में आ गया। इसी चीज को थोड़ा सा स्मार्टली करेंगे, इसी चीज को थोड़ा सा हम आ, आसान शब्दों में करेंगे। चलिए तो दोबारा देखते हैं कि आयशा इस काम को कर रही थी सिक्सटीन डेज में और अमिता इस काम को कर रही थी एट डेज में, राइट। हमें क्या सिखाया जाता था कि उस केस उस टाइम पे हम ये मानते थे कि लेट पूरा work is one unit, the whole work is one unit. और वो वन यूनिट मानने से ही प्रॉब्लम होती थी। अगर सिक्सटीन डेज में कोई वन कर रहा है तो एक दिन में वो वन बाय सिक्सटीन करेगा, वो इनवर्स में जाता था, मतलब फ्रैक्शन में जाता था, और फ्रैक्शन को सॉल्व करना हमेशा लंबा होता। तो हम क्या करेंगे, हम इसमें करेंगे इनका एल सी एम लेंगे जो आएगा सिक्सटीन यूनिट, और इसे अज्यूम कर लेंगे कि ये है हमारा टोटल वर्क। क्या फ़र्क किया मैंने, इतना ही चेंज किया कि जहां आप पहले टोटल वर्क को एक यूनिट मानते थे और उससे चीज़ें फ्रैक्शन में चली जाती थी, उसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने क्या किया, यहाँ पे टोटल वर्क की वो नंबर लिया जो इनसे डिवाइड हो जाता है। तो इनका एल सी एम जो है सोलह और आठ का अगर आप एल सी एम लेंगे, राइट, तो सोलह और आठ का अगर आप एल सी एम लेंगे तो आपको क्या दिख रहा है डिवाइड करके, two into two into two into two sixty, right, L C M दिख रहा है, राइट। और एच सी एफ एल सी एम वाले चैप्टर में मैंने आपको शॉर्टकट भी बताया था कि अगर दो नंबर हैं उसका एल सी एम आप ले रहे हो तो उसमें से आप कुछ नंबर को इग्नोर कर सकते हो जिसका मल्टीपल ऑलरेडी पड़ा है। तो आठ का मल्टीपल सोलह ही होता तो आठ छोड़ दो, तो फिर वही एल सी एम है। एल सी एम क्या है, सिक्सटीन, राइट। तो ये मैंने ट्रिक्स एच सी एफ L C M बताई थी, उसे भी टॉपिक को जरूर देख लेना। ओके, now now students यहाँ पे अगर मैं रेशो निकालूं किसका, वन डे का, वन डे का वर्क निकालते हैं। देखो ये सिक्सटीन डेज में अब सोलह यूनिट काम कर रहा है और दूसरी एट डेज में सिक्सटीन यूनिट वर्क कर रही है। तो यहाँ डिवाइड करिए, आयशा एक दिन में कितना काम करती होगी, वन डे वर्क निकालते हैं, सिक्सटीन अपॉन सिक्सटीन कितना हो जाएगा, वन, और सिक्सटीन अपॉन एट कितना हो जाएगा, टू। I hope समझ में आया, राइट। सिक्सटीन डेज में यहाँ सिक्सटीन वर्क हो रहा है तो पर डे में वन हो रहा होगा। एट डेज में अगर सिक्सटीन हो रहा है तो पर डे में टू हो रहा होगा। क्या ये समझ में आ रहा है? सिक्सटीन डेज में सिक्सटीन तो पर डे में वन हो रहा होगा, और कोई एट डेज में सिक्सटीन कर रही है तो मैंने यहाँ भी डिवाइड करना है, यहाँ भी डिवाइड करना है। इससे मुझे पता चल जाता है कि ये एक दिन में कितना काम करते हैं। इसे हम एफिशिएंसी भी कह सकते हैं कि पर डे कोई कितना काम करता है। इसकी एक करने की क्षमता है, इसकी दो करने की क्षमता। अब वो आपसे जो भी सवाल पूछ लेगा, अगर आपने ये डायग्राम बना लिया तो आप मोस्टली समझ लो कि इस चैप्टर के आप सत्तर अस्सी परसेंट क्वेश्चन कर पाओगे, राइट। इसको करने से बाकी सारे क्वेश्चन आसान हो जाते हैं। आपसे क्या पूछा है कि वो दोनों मिलके काम कितने दिन में करेंगे, राइट। तो my question है कि ये दोनों पर्सन मिलके आयशा प्लस अमिता इस काम को कितने दिन में करेंगी, क्या आंसर आएगा? उसके लिए मुझे लिखना होगा कि वर्क कितना है, और वो दोनों मिलके पर डे में कितना करेंगी उससे मुझे वन डे वर्क से डिवाइड करना हो। तो यहाँ पे पूरा वर्क कितना है जो मैंने माना था सिक्सटीन, और अब ये दोनों मिलके करेंगे, और अगर दोनों मिलके करेंगे तो क्या मैं कह दूं कि ये थ्री यूनिट करेंगे डेली, और डेली थ्री करेंगे तो सिक्सटीन करने में कितना टाइम लगेगा। ये मेरा आंसर आ गया five one by three, that's it. क्या ये मेथड समझ में आया? इससे जानना बहुत ज़रूरी है इस मेथड को, क्योंकि इसी से ही हम मेजरली क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इस चैप्टर के। क्या है स्मार्ट अप्रोच? एल सी एम लिया, इसे क्या माना, ये काम है, पूरा काम यही है, तो ये पर डे में कितना कर रहा है, डिवाइड करो वन, दूसरी पर डे में कितनी कर रही है, डिवाइड करो टू, दोनों पर डे में कितना कर रहे हैं थ्री, दोनों पूरा काम कितने दिन में करेंगे sixteen upon three, that's it. इसको हमने सॉल्व कर लिया फाइव वन बाय थ्री। समझ आया, राइट? अब मैं आपको इसका एक और सेकंड शॉर्ट मेथड बताता हूं। अगर ए किसी काम को कर रहा हो एक्स डेज में और बी किसी काम को कर रहा हो अकेले वाई डेज, और आपसे पूछा हो कि ए और बी मिलके कितने डेज में करें, ए और बी मिलके कितने डेज में करेंगे, ए करता है एक्स डेज में, बी करता है वाई डेज में, तो दोनों मिलके कितने डेज में करेंगे, ये है मेरा क्वेश्चन, राइट। क्या होगा इसका आंसर? इसका शॉर्टकट है just multiply the days x and y and divide by their sum. सीधा शॉर्टकट। क्या है ये शॉर्टकट? दोनों को मल्टीप्लाई करिए और डिवाइड करिए उनके सम से। दोनों के डेज पता है कि नहीं पता आपको? एक सिक्सटीन डेज में करती है और एक एट डेज में करती है। जब आपसे पूछा जाए कि दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे, आपका सीधा शॉर्टकट आप ये भी लगा सकते हैं कि दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए और नीचे उनका सम कर दीजिए। तो ऊपर आ गया सिक्सटीन इंटू एट और नीचे उनको जोड़ दीजिए ट्वेंटी फोर, और एट से ये कट जाएगा थ्री पे ट्वेंटी फोर, आंसर आ गया सिक्सटीन अपॉन थ्री, और वो वही है जो हमने यहाँ पे निकाला था। I hope आपको समझ में आ गया। तो नोट करने वाली बात ये है कि जब दोनों का टाइम पूछा है क्वेश्चन में, ए टेन डेज में कर रहा है, बी फिफ्टीन डेज में कर रहा है, दोनों कितने दिन में करेंगे, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ गया, आपने बस दोनों को मल्टीप्लाई करना है और नीचे डिवाइड कर देना, सॉरी नीचे ऐड कर देना है, ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे ऐड। ये किस चीज़ का शॉर्टकट है? जब पूछा हो अलग अलग टाइम तो दे रखा है कि अकेले अकेले इतने दिन में करते हैं, पर दोनों मिलके कितने दिन में करते हैं। I hope आपको समझ आया। और ये है बेसिक जो मैंने आपको शॉर्टकट बताया यहाँ पे, ये आपको करना पड़ेगा। एल सी एम लेना है, फिर एफिशिएंसी का रेशो निकालना है, फिर आप जो मर्जी पूछे जाए वो निकाल सकते हो। ये पूरा काम दोनों मिलके कितने में करेंगे, तो सिक्सटीन है, तीन के हिसाब से इतने दिन में होगा, राइट। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ए एक काम को करता है एटीन डेज, बी सेम वर्क को हाफ टाइम में करता है ए से, इसका हाफ टाइम वो लेता है, मतलब नाइन डेज में करता है। क्वेश्चन मेरा वही है कि if they are working together, इस बार पूछा है what part of same work they can finish in a day. एक स्टेप यहाँ पे एक्स्ट्रा पूछा है कि वो दोनों मिलके एक दिन में कितना काम करेंगे। तो हम वही करते हैं, हम ज्यादातर क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन एल सी एम से ट्राई करेंगे। इनका एल सी एम मान लेते हैं अठारह यूनिट आ रहा है और ये हमारा टोटल वर्क है। अब जो अठारह डेज में अठारह कर रहा है उसको डिवाइड करके एफिशिएंसी निकालिए कि पर डे में ये कितना कर रहा होगा वन यूनिट, और पर डे में ये कितना कर रहा होगा एटीन अपॉन टू। अगर ये कर लिया सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो अब आपसे पूछा क्या है, इस बार लैंग्वेज क्या पूछी है, if they are working together, तो वो एक दिन में दोनों मिलके थ्री यूनिट्स करेंगे, राइट। एक दिन में थ्री यूनिट करेंगे। माना क्या है कि टोटल वर्क है अठारह यूनिट और एक दिन में वो दोनों मिलके कितनी कर रहे हैं, थ्री यूनिट्स। अब वो क्या पूछ रहा है, what part of the work they will finish in a day. एक दिन में कितना काम फिनिश कर देंगे, तो थ्री यूनिट कवर कर देंगे out of eighteen. Three upon eighteen जो है मेरा आंसर आ जाएगा। तीन यूनिट कर देंगे अट्ठारह में से, तो कितना पार्ट किया, अगर इसे सिंप्लीफाई करें, कट कर दे थ्री से, तो वन बाय सिक्स। कितना काम करेंगे एक दिन के अंदर, तो थ्री करेंगे अट्ठारह में से, तो थ्री अपॉन एटीन मेरा आंसर आ गया। That's it. I hope आपको समझ में आ गया ये। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक टायर के दो पंचर हैं। पहला पंचर उस फ्लैट टायर को अलोन, उसको टायर को फ्लैट कर देता है नाइन मिनट में, और दूसरा वाला जो करता है वो करता है सिक्स मिनट में, राइट। एक को लगते हैं नौ मिनट, दूसरे को लगते हैं सिक्स मिनट। पूछा क्या है कि दोनों मिल जाएं, दोनों पंचर एक साथ हो जाए तो वो काम करने में कितना टाइम लगेगा। तो एक को लगते हैं नाइन मिनट, दूसरे को लगते हैं सिक्स मिनट, दोनों को कितना टाइम लगेगा। मैंने आपको दो शॉर्ट मेथड बताए। एक मैंने आपको बताया था कि आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करके डिवाइड कर दो इनके सम से, ये भी कर सकते हो। Nine into six upon nine plus six, ये आ जाएगा फिफ्टी फोर अपॉन फिफ्टीन। इसको थ्री पे कट करें तो eighteen upon five, five three ज़ा फिफ्टीन, थ्री बच गया अपॉन फाइव। क्या कोई ऐसा ऑप्शन है? बिल्कुल है। Three three by five minute वाला मेरा आंसर आ गया। ये आपको मैंने शॉर्ट फॉर्मूला बताया, और एल सी एम लेना वाले मेथड भी आपको आना चाहिए कि इनका एल सी एम ले लेंगे एटीन यूनिट, नाइन और सिक्स का एल सी एम होता है एटीन यूनिट। यहाँ डिवाइड करेंगे, पहले की एफिशिएंसी टू आ रही है, दूसरे में डिवाइड करेंगे, दूसरे की एफिशिएंसी थ्री आ रही है। अब दोनों मिलके कितना काम करेंगे पर डे में, ये इनकी एफिशिएंसी आ गई, तो दोनों मिलके पर डे में फाइव करेंगे तो एटीन करने में कितना डेज लग जाएगा, एटीन अपॉन फाइव, इतने मिनट्स लग जाएंगे। अगर हमें मिनट में दिया हुआ ये शुरू वाला टाइम तो मिनट में आंसर आएगा, अगर घंटे में दिया हुआ तो घंटे में आएगा, डेज में दिया हो डेज में आएगा, आवर्स में दिया हो आवर्स में दिया आएगा। मतलब जो यूनिट ये दी होगी उसी के उसी यूनिट में आपका आंसर आएगा। तो इसे सॉल्व कर लेंगे तो ये मेरा आंसर आ जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री बच गया, थ्री थ्री बाय फाइव। समझ में आ गया? तो आगे क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट। उससे पहले एक अनाउंसमेंट, SSC का अगर आप एग्जाम टारगेट कर रहे हैं तो SSC के अंदर अभी C H S L का नोटिफिकेशन आ चुका है। बारहवीं चाहिए सिर्फ उसके अंदर, कोई भी एलिजिबल ट्वेल्थ जिसके पास हो वो एलिजिबल है। और thirty seven hundred plus vacancy आई है, बहुत अच्छी वैकेंसी है, तो जल्दी से इसको अप्लाई कर दीजिए। एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं और स्टूडेंट जुलाई में इसका पहला पड़ाव है एग्ज़ाम का, तब तक आप इसकी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और हम लोग लेके आए हैं इसका कोर्स जिसकी क्लासेस शुरू हो रही है फिफ्टींथ अप्रैल से, तो जल्दी करिए। इंडिया के बेस्ट एक्सपर्ट आपको यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं। SSC एग्जाम आपका क्रैक हो सकता है बेस्ट गाइडेंस के साथ, तो इसको आप तुरंत ले लीजिए। इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। सो जॉर्ज एक एट आवर्स लेता है to copy a fifty page script, उसको करने में उसको इतना टाइम लगता है। Sonia can copy the same manuscript in six hours. अब ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, क्या पूछा है, how many hours would it take to copy a hundred page manuscript if they work together. तो अब ये काम भी अलग अलग करते हैं। जैसे जॉर्ज जो है वो क्या करता है, फिफ्टी पेज करता है एट आवर्स के अंदर। तो यहां से मैं फिफ्टी पेजेस करता हूं इन एट आवर्स, और दूसरा वाला जो सोनिया है वो कितने टाइम में करती है, वो सिक्स आवर्स में इस काम को करती है, फिफ्टी फिफ्टी पेजेस। तो इन दोनों का काम तो सेम है, फिफ्टी पेज करना इसको एट आवर्स लगते हैं और सेम काम करने में इसको सिक्स आवर्स लगते हैं। अब मैं पूछ क्या रहा हूं कि अगर ये दोनों हंड्रेड पेज का काम करें, मतलब अब डबल काम करें पर दोनों मिलके करें तो कितना टाइम होगा। तो यहाँ पे एक बार फिफ्टी पेज वाले को हम इग्नोर करते हैं, ये सेम ही काम कर रहे हैं ना, ये भी फिफ्टी कर रहा है, ये भी फिफ्टी कर रहा है। टाइम कितना लग रहा है इसको एट आवर्स, इसको कितना लग रहा है सिक्स आवर्स। क्या हम निकाल सकते हैं कि यही वाला काम दोनों मिलके करते तो कितना टाइम लेते? जब आपको दोनों का टाइम चाहिए तो आपको शॉर्टकट यूज करना है कि आप दोनों को मल्टीप्लाई करो और नीचे डिवाइड कर दो। ये सीधा शॉर्टकट फॉर्मूला यूज करोगे तो और जल्दी आंसर आएगा।
तो ये कितना आएगा, eight into six upon fourteen. इसे मैं टू पे कट कर दूं तो ये मेरा आंसर आ गया कि twenty four by seven hours लगेंगे। पर ये काम तो फिफ्टी करेंगे तो इतना टाइम लगेगा ना। और आपसे क्या पूछा है कि अगर इन दोनों को हंड्रेड पेज करना हो, अब तो डबल काम करना है, और डबल काम करना है तो डबल टाइम लगेगा। भाई जितना ज़्यादा काम होगा उतना ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इसलिए इसका डबल is my answer. ये दोनों मिलके डबल काम को कितने टाइम में करेंगे, तो डबल टाइम लगेगा। इसको डबल करिए, forty eight by seven hour is my answer. और इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, फोर सेवन six ज़ा फोर्टी टू और फिर सिक्स बच गया, तो सिक्स सिक्स बाय सेवन वाला क्या कोई ऑप्शन दिख रहा है? जी हाँ, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन मुझे दिख रहा है। I hope समझ में आया। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा हटके पूछा था। अब इसमें ना तीन लोग हैं, अभी तक हम दो लोग कर रहे थे, यहाँ पे बस क्वेश्चन में तीन लोग हो गए। तो एक है रीना, एक है आस्था और एक है श्लोक। ये एक काम को करते हैं अलग अलग six hours, four hours and twelve hours respectively. अब तीनों का टाइम दिया हुआ है, पहले को लगते हैं छह घंटे, दूसरे को लगते हैं चार घंटे और तीसरे को लगते हैं बारह घंटे, ट्वेल्व आवर्स। पूछा क्या है, फिर से वही चीज, if they all will work together, उन्हें कितना टाइम लगेगा ये काम करने में, राइट। तो आप इसका क्या ले लीजिए, एल सी एम, एल सी एम ले लीजिए, ट्वेल्व आ गया। और इनकी जो एफिशिएंसी का रेशो है, इनकी जो एफिशिएंसी का रेशो है वो क्या आएगा, इन सब का मैंने एल सी एम ले लिया, इसे हम क्या मानते हैं कि ये हमारा टोटल वर्क है, इतने यूनिट्स। अब डिवाइड करिए, एफिशिएंसी का रेशो आ जाएगा थ्री टू वन, ये डिवाइड करिए, सॉरी मैंने गलत लिख दिया, पहले टू आएगा, पहले टू आएगा और यहाँ थ्री आएगा, है ना। ये डिवाइड करेंगे टू आएगा और ये डिवाइड करेंगे थ्री आएगा और ये डिवाइड करेंगे वन आया। अब वो जो मर्जी पूछ ले, यहाँ भी वही पूछ रहा है कि ये सारा काम अगर ये तीनों मिलके करेंगे तो तीनों मिलके तो पर डे सिक्स करेंगे, because ये दो करता है, ये तीन करता है, ये एक करता है, तो तीनों मिलके सिक्स करेंगे। आपको करना ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व वर्क अगर ये तीनों मिलके करेंगे तो एक दिन में कितना हो रहा है, सिक्स हो रहा है, राइट। एक दिन में कितना हो रहा है, सिक्स हो रहा है। तो आपको कितने आवर्स लगेंगे, टू आवर्स, क्योंकि पर डे में ये तीनों सिक्स करते हैं और करना ट्वेल्व है, तो इन्हें कितने आवर्स लगेंगे, टू आवर्स। तो ये है एल सी एम वाला मेथड। और अगर आप चाहते हो कि इसके लिए भी आपको एक शॉर्ट फॉर्मूला चाहिए, जैसा दो में हमने किया था, दो के लिए शॉर्ट फॉर्मूला था कि अगर ए एक्स डेज में कर रहा है और बी वाई डेज में कर रहा है तो दोनों कितने दिन में करते थे, X Y upon X plus Y. दो के लिए ये फॉर्मूला था। तीन के लिए क्या होगा, तीन के लिए क्या होगा स्टूडेंट्स, सेम वैसा X Y Z upon X Y plus Y Z plus Z X.
अगर तीनों को शॉर्ट में करना चाहते हो, मतलब ये फॉर्मूला लगाना चाहते हो, तो ये भी यूज कर सकते हो। एक्स वाई जेड तीनों को मल्टीप्लाई कर दो और नीचे पेयर बना के ऐड करो, एक्स वाई का, वाई जेड का और जेड एक्स का। तो आप इसका भी यूज कर सकते थे, राइट। और एल सी एम लेने वाला भी मेथड बेस्ट है, आप उसमें वैल्यू पुट कर दो, एक्स की जगह, वाई की जगह, जेड की जगह एक्स आप सिक्स पुट कर लो, वाई फोर और ट्वेल्व जेड यहाँ पे पुट कर दो, तो भी आंसर आपका सेम आएगा, राइट। तो जो फॉर्मूले से करना चाहे वो फॉर्मूले से कर सकते हैं, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं। A man can do a job in fifteen days. His father takes twenty days to do a job and his son takes twenty-five days. Question क्या है? फिर से वही पूछा है कि अगर ये तीनों व्यक्ति साथ में मिल जाएं तो काम कितने दिन में होगा। ऑप्शन दिए हुए हैं, छह दिन से कम लगेगा, छह दिन लगेंगे, छह पॉइंट चार या दस से ज्यादा, तो निकालते हैं। हमें इनका क्या लेना है, एल सी एम। क्या कोई ऐसा नंबर है जो इन सबसे डिवाइड हो जाए? इन सब में से बड़ा कौन सा है? पच्चीस। तो आप पच्चीस के ऐसे मल्टीपल लो जो इनसे भी डिवाइड हो जाए। पच्चीस का डबल होता है पचास, वो नहीं होता, राइट। हंड्रेड, हंड्रेड इससे होता है पर इससे नहीं होता। पचहत्तर इससे होता है, इससे नहीं होता। ऐसे करते जाएंगे तो पता चल जाएगा शायद तीन सौ होगा, उससे पहले कोई नंबर नहीं दिख रहा है जो इनसे डिवाइड होता हो। तो ये एफिशिएंसी कितना आएगा, डिवाइड करिए, पहले की जो एफिशिएंसी है रोज काम करेगा ये ट्वेल्व, ये डिवाइड करिए फिफ्टीन, राइट, सॉरी यहाँ पे आएगा आपके पास ट्वेंटी, ये डिवाइड करके आएगा ट्वेंटी, ये आएगा फिफ्टीन और ये डिवाइड करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, राइट। अब अगर ये सारे एक साथ मिल जाएं तो एक दिन में सैंतालीस वर्क हो रहा है, सैंतालीस यूनिट, राइट। इनको ऐड करेंगे तो सैंतालीस आ रहा है और करना कितना है इन्होंने, तीन सौ, तो तीन सौ करना है, एक दिन में सैंतालीस हो रहा है तो इतने डेज लगेंगे। This is your answer. अच्छा, अब ये ज्यादा है सिक्स से या सिक्स से कम है, लेस देन सिक्स है या एग्जैक्टली सिक्स है या approximately six point four days है। देखो अगर यहाँ पे डिनोमिनेटर में मैं बोलता कि हमारे पास अगर यहाँ पे फिफ्टी होता लेट से, तो ये सिक्स आता, और अगर नीचे बड़ा हो जाए फिफ्टी से तो वैल्यू डाउन हो जाती है, और अगर ये फिफ्टी से कम हो गया तो वैल्यू आपकी बढ़ जाती है। फ्रैक्शन में जितना कम करोगे वैल्यू बढ़ जाती है। तो अगर पचास लेता तो छह आता, पचास से ज़्यादा लेता तो छह से कम हो जाता, और पचास से कम लिया है तो ये छह से ज़्यादा है, तो अप्रॉक्सीमेटली आपका आंसर ये वाला होगा, छह से ज़्यादा है मतलब सिक्स पॉइंट समथिंग होगा, तो सिक्स पॉइंट फोर वाला होगा। छह से कम नहीं है ना ही छह से ज़्यादा, छह के बराबर है, छह से ज़्यादा वाला है, और दस से ज़्यादा तो नहीं है, राइट। I hope समझ में आया। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करने हैं। Now students आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
ए कभी कभी ना आपको फ्रैक्शन में वर्क दिया होता है, ए वन थर्ड वर्क को करता है फाइव डेज, ऐसे बी जो है वो टू फिफ्थ वर्क को कर लेता है टेन डेज में। पूछा वही है कि दोनों मिलके पूरा काम कितने दिन में करेंगे, दोनों मिलके। तो यहाँ कभी कभी आपको फ्रैक्शन में वर्क दिया होता है, जैसे परसेंट में भी लिखा हो सकता है कि ए दस परसेंट काम करता है इतने दिन में, या फ्रैक्शन में भी लिखा हो सकता है वन थर्ड काम करता है इतने दिन में। तो पहले आप उसे पूरा बना लेना, फिर वो वही नॉर्मल क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है, ए वन थर्ड वर्क करता है फाइव डेज में। तो आप पहले इसे पूरा बनाएंगे कि वन वर्क कितने दिन में करेगा, ये उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। तो five into three into one हो जाएगा फिफ्टीन डेज। ऐसे ही बी का टू फिफ्थ वर्क होने में लग रहे हैं टेन डेज, तो उसका पूरा काम कितने दिन में होगा, ten into five upon two. तो ये सॉल्व करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव डेज होगा। तो मिला क्या, ए फिफ्टीन डेज में कर रहा है, बी ट्वेंटी फाइव डेज में कर रहा है। आप इसका एल सी एम ले लीजिए सेवेंटी फाइव। एफिशिएंसी का रेशो कितना है अगर आप देखेंगे तो ये फाइव कर रहा है, ये थ्री कर रहा है। अब पूरा काम है सेवेंटी फाइव जो इन्हें करना है, और एक दिन में अगर ये दोनों मिल जाए तो फाइव प्लस थ्री एट करेंगे, इतने डेज लग जाएंगे। अब एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू और थ्री बच गया, इसको सिंप्लीफाई करें तो ये वाला ऑप्शन मेरा आंसर आ जाएगा। I hope आपको समझ में आया कि ये क्वेश्चन किस तरह से करने होते हैं। तो ये क्वेश्चन स्टूडेंट आपके लिए है प्रैक्टिस के लिए। एक्स वन बाय फोर करता है दस दिन में, वाई फोर्टी परसेंट काम करता है फोर्टी डेज में, और जेड वन थर्ड काम करता है तेरह दिन में। ये फ्रैक्शन में या परसेंटेज में दिया है, पहले पूरा निकाल लेना तो सबके डेज आ जाएंगे। ए इतने दिन में करेगा, बी इतने दिन में, सी इतने दिन में। आपसे पूछा है who will complete the work first, तो आपको सबके जब पूरे डेज पता चल जाएंगे पूरे काम के, तो जो सबसे कम टाइम ले रहा होगा वही बंदा यहाँ पे फास्टर होगा। Who will complete the work first, तो ऑब्वियसली जो कम टाइम ले रहा है वही तो फास्टेस्ट है, वो जल्दी काम करेगा, राइट। तो वो आप बताइएगा क्या आंसर है। अब हम बात करते हैं इसमें दूसरे टाइप की। स्टूडेंट एक और यहाँ पे अनाउंसमेंट थी कि हमारे जो मॉक टेस्ट सीरीज हैं, चाहे आप आर आर बी के एग्जाम दे रहे हैं, पीओ क्लर्क, और अगर आप एस एस सी के एग्जाम दे रहे हैं तो उनकी मॉक टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है। फिफ्टींथ अप्रैल से आपको ये मॉक टेस्ट मिलना शुरू हो जाएंगे और फोर नाइन्टी नाइन में आप किसी भी S S C, C G L, C H S L, M T S ले सकते हैं, या फिर R R B P O clerk का कोई भी लेना चाहे तो फोर नाइन्टी नाइन से भी कम प्राइस में आपको मिलेगा और इसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा जब आप K S live coupon code use करेंगे स्टडी I Q की ऐप पे या वेबसाइट पे जाके। चलिए अगला टाइप देखते हैं स्टूडेंट्स। दूसरा टाइप हमारा क्या है, When time in which all, जब हमें सबका जो टाइम है वो दे रखा हो। अभी तो क्या था, इंडिविजुअली सबका हमें दे रखा था और कंबाइंड uh, निकालना था कि दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे। अब क्या होगा कि हमें मान लीजिए ए और बी कितने दिन में करते हैं, ये वाला टाइम दे रखा है, और ए उसमें से अकेला काम करता है कितने दिन में, ये भी दे रखा है। अब आपसे बी का पूछा होगा, पहले हमें ए और बी का दिया था, मान लीजिए दोनों का पूछा था कितने दिन में कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगला टाइप क्या है कि किसी एक का नहीं पता, दूसरे का पता है और दोनों का मिला के भी पता है, राइट। और ऐसा ये तीन पर्सन में भी हो सकता है कि किसी इंडिविजुअल का मुझे नहीं पता है, एक्सेप्ट वन पर्सन, बाकी सबका पता है, अकेले का भी कंबाइंड का भी। तो आइए ये क्वेश्चन कैसे करते हैं, इस क्वेश्चन को भी हम क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को भी हम एल सी एम वाले मेथड से बिल्कुल कर सकते हैं। तो देखिए दो लोग हैं, अमित और सुमित। ये एक खेत को, खेत जो है उसको हल जोतते हैं उसके अंदर, तो ये फोर डेज लगा देते हैं। अमित प्लस सुमित ये काम करने में दोनों मिलके फोर डेज लगा देते हैं, जबकि सुमित को कितना लगता है यही काम करने में, सिक्स डेज। और अमित का टाइम पूछा है, हो गया ना वही सवाल। इस बार दोनों का पता है, एक का पता है, दूसरे का निकालना, राइट। तो आप इसका क्या लेंगे, इन जो भी आपको डेज पता हो आप बस उसका एनसीएम एल सी एम ले लो और स्टार्ट करना स्टार्ट कर दो, वैसे ही सॉल्व करना इसको शुरू कर दो, राइट। तो यहाँ पे अगर मैं एल सी एम लेता हूं तो ट्वेल्व हो गया, और एफिशिएंसी का अगर आप रेशो लेंगे, एफिशिएंसी का अगर आप रेशो लेंगे तो ये आ जाएगा थ्री और ये आ जाएगा टू। ये डिवाइड करिए थ्री और ये आ जाएगा टू। बट ये थ्री कौन कर रहा है, ऊपर देखिए कौन लिखा था, अमित और सुमित। ये दो लोग मिला के थ्री कर रहे हैं, उसमें से सुमित कितना करता है, सुमित कितना करता है टू, दोनों कितना करते हैं थ्री, उसमें से सुमित कितना करता है टू। तो अब मुझे माइनस करना पड़ेगा अमित का निकालने के लिए कि अमित डेली कितना करना हो, करता होगा वन, क्योंकि दोनों मिलके करते हैं थ्री, उसमें से सुमित कितना करता है टू, तो फिर बाकी का वन कौन करता होगा, अमित। और आपका सवाल क्या है कि ये पूरा का पूरा वर्क अमित करेगा तो कितने डेज लगाएगा। एक दिन में वो वन यूनिट करता है तो ट्वेल्व करने में उसे कितने डेज लगेंगे, बारह दिन। ये है इसका शॉर्ट स्मार्ट तरीका कैसे करना है, राइट। अगर आप इसमें मुझसे फॉर्मूला चाहते हो कि अगर कोई फॉर्मूला बना दिया जाए जैसे मैंने पहले बनाया था, तो वो भी आप यूज कर सकते हो। जैसे ए एंड बी करते हैं एक्स डेज में, एंड ए करता है मान लीजिए वाई डेज में, और आपसे पूछा जाए बी कितने दिन में करेगा, यही तो क्वेश्चन था ना, दोनों का टाइम पता है, ए का टाइम पता है, बी का पूछा है, तो यहाँ पे आप शॉर्ट ट्रिक लगा सकते हो, x into y upon y minus x. उस वाले में क्या था, हम दोनों को प्लस करते थे, राइट, x plus Y, लेकिन इसमें y minus x, और y यहाँ पे ज्यादा क्यों होगा पता है क्यों, y minus x क्यों है, क्योंकि जब अकेला करता है वो टाइम ज्यादा लेता है, तो इन दोनों में ये वाला टाइम ज्यादा होगा, क्योंकि दोनों करते हैं तो जल्दी करेगा, अकेला करेगा तो लेट करेगा, ये टाइम ज्यादा होगा, इसलिए y minus x लेना। फॉर्मूले से करना चाहो तो इससे भी कर सकते हैं कि ये b कितने दिन में करेगा, दोनों टाइम की मल्टीप्लाई कर दी, four into six upon six minus four, तो ये आ गया ट्वेंटी फोर अपॉन टू, कितना आ रहा है देखो ट्वेल्व ही आ रहा है, राइट। और ये है हमारा एल सी एम वाला मेथड। ये हमें सीखना ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आगे आने वाले बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा time and work, उसमें ये डायग्राम हम हमेशा बनाएंगे मोस्टली अस्सी परसेंट केसेस में। एल सी एम लेंगे, ये टोटल वर्क, फिर एफिशिएंसी का रेशो निकालेंगे, फिर वो जो मर्जी पूछ ले, बहुत सारे टाइप आएंगे, कुछ लोग बीच में काम करने आ रहे हैं, जा रहे हैं, छोड़ रहे हैं, बहुत सारे टाइप इसमें आगे हम करेंगे, राइट। तो स्टूडेंट्स अगर आप बैंक और SSC के कोर्सेस देखेंगे हमारी वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। सो, उसके लिए हम लोग लेके आए हैं बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट। इस स्कॉलरशिप स्कॉलरशिप टेस्ट की जो जो टेस्ट होगा ये फोर्टीन अप्रैल को होगा और कल से ही इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके रजिस्टर कर सकते हो। चौदह तारीख को आपको ये टेस्ट देना है। अगर आप इसमें अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आपको यहाँ पे एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स मिलेंगे जो टॉपर्स होंगे। साथ के साथ आपको टेस्ट की प्रैक्टिस भी हो जाएगी, आपको पता चलेगा कि आप कितना तैयार हैं अभी एग्जाम के लिए। तो स्टूडेंट्स ये अगला क्वेश्चन है, इसका जो आंसर है ट्राई करते हैं। एक्स वाई जेड तीनों मिलके काम कर रहे हैं, तीनों मिलके काम कर रहे हैं सिक्स डेज। एक्स और वाई, या एक्स करे या वाई करे, दोनों को ही सोलह दिन लगते हैं। एक्स को भी मतलब सोलह दिन लगते हैं, और का मतलब क्या है, या दोनों को सेम ही लगते हैं, इसको भी सोलह, इसको भी सोलह। आपसे पूछा है जेड को कितना टाइम लगे, तो आपने क्या करना है, इस बार तीनों का पता है, इन दो का अलग अलग पता है, इसका निकालना है, वही चीज करनी है। आप इनका एल सी एम ले लीजिए, सिक्सटीन और सिक्स का एल सी एम मुझे दिख रहा है फोर्टी एट, जो इनसे डिवाइड होता है। यहाँ पे अब आप सबको डिवाइड करके एफिशिएंसी का रेशियो निकाल लीजिए। पहले वाला डिवाइड करिए, एट आ रहा है, इधर थ्री आ रहा है, थ्री आ रहा है। अब देखो एट जो है वो तीनों का काम है और पहले दो लोग मिलके सिक्स करते हैं, एक्स और वाई मिलके सिक्स करते हैं, एट तीनों करते हैं, तो आठ में से ये छह माइनस करेंगे, एट में से सिक्स माइनस करेंगे, तो जेड कितना करता होगा, टू करता होगा। जेड का निकालने के लिए क्या करना होगा, तीनों में से इन दो लोगों का काम माइनस करना। तो जेड डेली टू करता है और जो डेली टू करता है उसे ये फोर्टी एट कराना हो तो कितने डेज लगेंगे, अड़तालीस कराना हो टू के हिसाब से, तो जेड को लग जाएंगे कितने डेज, चौबीस डेज, क्योंकि वो डेली टू यूनिट करता है तो उसे कितने दिन लगेंगे, चौबीस डेज। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था स्टूडेंट, उसका आंसर मुझे आपने बताना है और आगे हम बहुत सारे टाइप करने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है प्लीज़ बताइएगा, और मेरी पहले वाली वीडियोस भी आपने देखनी है, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं कि वीडियोस कैसी हैं और मुझे ज़रूर बताइएगा। स्टूडेंट्स, बैंक और SSC के कोर्सेस यहाँ पे उपलब्ध हैं स्टडी आईक्यू प्लेटफॉर्म पे। आप जानते हैं इंडिया का one of the largest education platform है और क्वालिटी कंटेंट आपको मिलता है। यूपीएससी में ऑलरेडी बहुत अच्छा रिजल्ट रहता है और अभी बैंकिंग SSC के कोर्सेज स्टार्ट किए हैं, आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं हमारे साथ। हमारी जो कॉस्ट है आपको कोर्स की जो पड़ती है अराउंड टेन रुपीज़ पर कॉस्ट पड़ती है। इतने कम प्राइस पे आपको कोर्सेज मिलते हैं, अफोर्डेबल और जोरदार तैयारी आपको स्टडी आईक्यू करवाता है। तो जल्दी से हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर लीजिए। आपको कूपन कोड यूज़ करना है और मेरी गाइडेंस भी आपको मिलेगी इसके साथ। के एस लाइव आपको कूपन यूज कर, यूज़ करना है और बैंक SSC का कोर्स उपलब्ध है, आप इसे देख सकते हैं। बैंक का भी उपलब्ध है, SSC का भी उपलब्ध है, जो भी आप लेना चाहें ले सकते हैं, बैंक का, SSC का, और या कॉम्बो कोर्स लेना चाहें वो भी ले सकते हैं। इसके अलावा क्वांट का क्लास जो है ये इसका बैच हमने अभी शुरू किया था चार पाँच दिन पहले और इसकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, एक दो क्लासेस हुई हैं। अब ये बैच कल जो है क्लोज होने वाला है। तो स्टूडेंट अगर आप क्वांट में चाहते हो, क्वांट में आप इंप्रूव करना चाह रहे हो, आप सिर्फ क्वांट का भी ले सकते हो, पूरा करना चाहो तो पूरा भी ले सकते हो, राइट। और ये सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम का मिलेगा और रीजनिंग का भी बैच जो है वो कल क्लोज हो जाएगा, तो इसलिए स्टूडेंट्स जल्दी से आप इसे ले लीजिए। And student R B I grade B का भी बैच हमारे पास अवेलेबल है, तो ये बैच भी पंद्रह अप्रैल को क्लोज होने वाला है, उससे पहले आप एडमिशन इसमें ले सकते हैं अगर आप आरबीआई की बेस्ट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, राइट। तो स्टूडेंट्स ये था मेरी तरफ से। आप इस चैनल पे जुड़ना चाहें मेरे साथ टेलीग्राम पे आप स्कैन करके जुड़ सकते हैं या टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं मैथ्स बाय करण सरदाना। यहाँ आप डाउट्स हैं, कंफ्यूजन है, आप पूछ सकते हैं और मैं बहुत सारी अपडेट्स यहाँ पे देता रहता हूँ। एंड स्टूडेंट्स कूपन कोड के लिए के एस लाइव आपको यूज़ करना है, वेबसाइट पे जाना है study I Q dot com पे या ऐप पे भी जाके आप हमारे कोर्सेस और कंटेंट देख सकते हैं। सो I hope ये सीरीज़ आपको अच्छी लगी होगी, बताइएगा मुझे। Thank you so much for watching this series. कल फिर मिलते हैं नौ बजे इसके नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.
Study I Q bank and S S C, शुरुआत से सफलता तक।